सद्गूरु तो जनम जनम की जो आदतों की बीमारी पड़ी है हमारी मन जो बीमार है हमारों जो जो बुद्धी जो बीमार है जनम जनम की सद्गूरु वाको वेद्ध है अचा बीमारी का लच्छन का है हम यदि बीमार है तो हमें कोई भी चीज हरेक चीज नुक्सान करेगी कि हम यदि पूर्ण स्वस्त हो हैं तो अंगार धूर कचु खा जाओ तो हमें कचु वेवारो पूर्ण स्वस्त हैं तो और यदि हम भीतर ते भी मार हैं तो नेक नेक चीज नुक्सान करेगी और डोक्टर छोडाती चले जाओ अज़े ठोड़ो नेख स्वस्त है अब बात आई मन की हमें हमें छोटी चोटी बात परेसान करेगी हमें छोटी-चोटी बात संसार की बुरी लग जाएं तो हम बीमार हैं और हमें दुनिया की काव बात कोई भरकन पड़े नाम फेरत सनेह मगन सुख अपने नाम प्रसाद सोच नहीं सपने कि हमें काव संसार की काव परिस्तिती को काव अको भरक न पड़े हम सबेपचा जाएं सबेज जेल जाएं ऐसी छमता ही तो बुद्ध पूरुष प्रदान करता है यूमिनिटी पाबर वड़ाता है कि और जम मन कमजोर होता है हमारे हम वह मर हो जाता है मन तो नेक बात पर नेंक अनका ना वाती फुर करी ना नेक-nake सबिए ना इसलिए हमें जो और तुम दुखी हो गए तो तुम असफल हो गए कि टूमने हमने अपना रिमोड दूसरे क्वास में दे दिया ना तो दूसरों चाह औगो तो दुखी करेगो लेकिन जाकी छंताज महापूर्श बढ़ाने के के लिए हमें गुरुमंत्र देता है हमें ग्रंथ देता है और हम उसके बचनों का वचनाम्रत चरनाम्रत पीते हैं अपने कानों से तो हम इतने पावरफुल हो जाते हैं हमारा मन बीमारियों से दूर होता चला जाता है और उसे बीमारी से जब हम दूर होते हैं जब हम स्वस्त होते हैं तो फिर हमारे जनम जनमांतरों के जो बंधन थे वो अपने आप उनसे हम मुक्त हो जाते हैं तो शुरुवाद करी थी अब मैं समय की मर्यादा में प्रवचन जितना किया था उसको दोहरा करके समेट करके सार बता रहा हूँ मैंने सुरुवाद करी थी गुर्ट्वाकरशन से कि गुर्ट्वाकरशन से जब कोई यंत्र उपर पहुंचाता है तो वो हजारों, लाखों, करोडों, यंत्रों का चलाने वाला बन जाता है खुद भी इस पकड़ से उपर हो जाता है और बहुतों को फिर वो संचालित करता है ऐसे ही ममत्वाकरशन और एहमत्वाकरशन इन दोनों के आकरशन से, पकड़ से गुरु दीमे दीमे अपने सिश्य को उपर उठाता है और उपर उठाने में बहुत प्रेसर लगाना पड़ता है हमारा सुवाब है जनम जनमांतरों का के हम जहां बैठ जाते हैं वहीं चुपकते हैं हम जहां बैठते हैं वहीं चुपकते हैं और वाते हटावे के लिए महापुर्ष प्रेसराज करता है प्रेसर देता है जहां जहां तुम पकड़ोगे वहीं से छुड़ा देगा जो जो तुम पकड़ोगे वहीं पर प्रहार कर देगा और वो उर्ध गामी करता है हमें जब हम इन पकड़ों से उपर हो जाते हैं तो हम लाखों करोडों यंत्रों के चलाने वाले बन जाते हैं यद्यपी हम भी एक यंत्र हैं यद्यपी हम भी एक यंत्र हैं लेकिन हम जब इन आकरशणों से उपर उठ जाते हैं एक बात बताऊं जब कोई व्यक्ति बीमार हो वह चक्कर आमत हो है तो बागो हाथ पकर के चलना हो पत्तो है नौँ हाँ या ना वह चक्कर आए वह बंद है जाता हो तो फिर पकर भी का जुरूत है फिर छोड़ देते हैं जा ऐसे ही महापुरुस अपने सिस्यों की बाह पकड़ के रखता है जब तक कब तक जब तक बाइच चक्कर आए रहे हैं चक्कर आंगे तो गिरेगो चक्कर कायत यामत है जब वो चलने की कोशिस करता है जान इतनी है नहीं जान इतनी है नहीं तो चक्कर आंगे और गिरेगो अध्यात्म मारग में मारग में संसार को देखके चकर आ जाते है नारजी को विस्व मोहिनी को देखके चक्कर आ गया संसार के अनेकों लोगों की बातों को सुनकर के चक्कर आ जाते हैं और वो गिर पड़ता है उन चक्कर उस चक्कर नामे इतना तागतवर बनाने के बाद फिर महापुरुस बाह छोड़के स्वतंत्र हो जाता है तो तब तक ही महापुरुस को बाह पकड़ाने की जरूरत है उसके बाद जानत तुमे तुमे हुए जाही यदि महापुरुस तुम्हारी बाहँ पकड रहा है महापुरुस हमारी बाहँ पकड है और हम उसके बचन पकड है तो इस जो चौपाई में जो सब्द था वह से लों कहते हैं हमें गुरुजी से तो बहुत लगाव है हमें गुरुजी से बहुत प्रेम है गुरुजी से तो बहुत प्रेमेज तो लग रहा है न ये बड़ा गड़वड़ है क्या को मतलब कहूं न कहूं गड़वड़ी है तो क्यों लगा हुआ है बुले पर गुरुजी की कशुब बात है न वो हमें अच्छी ना लगा जब गोष्वामुजी ने लिखा तो इस बात का बड़ा ध्यान रखा उन्होंने कहा कि सद्गुरु वैद्य है उसमें तुम्हें लगाव हो अटेच्मेंट और प्रेम हो अच्छी बात है लेकिन बामें प्रेम नेकाद कम है जाए तो कोई बात नहीं लेकिन विश्वास और अटेच्मेंट गुरू से भी जादा गुरू के बचन में रखना इसलिए चौपाई को समझ रहा है सद्गुरु वैद्य अब समझना बचन विश्वास क्योंको बचन ही सद्गुरु है के द्यान मूलम गोरुमूर्ति पुजा मूलम मंत्र मूलम गुरॉर citoy मूलम भ कि को समय अगरी और को ψ एक बचन नहीं प्रत्यव्यशंग प्रत्येक वचन cotton पर हमें विश्वास हो एक बात और मुझे यहां कहनी है जब स्कोई गुरू तुमसे कहे कि तुम यह क्याम वो काम तुम्हें लग रहो है कि में छमता ते बाहर है और तुम्हारों मन आना कानी कर रहो हुए उसी समय मन को फटकारना कैना तुआ अपनी छमताप आपकर एवा जिनकामन ने जब गुरू कह रहा है तो कौन कौम गुरू ने अपनी छमता उद्धै होगी तुचलिके तो झालेको